जोहार, नमस्कार, The Soren Show में आपका स्वागत है। मैं सुरेंद्र सोरेन आज इस शो में आपका स्वागत करता हूं। आज हमारे साथ इस शो में जो शख्सियत है, लोग उन्हें देखने से ज्यादा सुनना पसंद करते हैं, क्योंकि वो सुर की सम्राज्ञी है और झारखंड की आवाज है। झारखंड की आवाज, कुछ लोग तो यह भी दावा करते हैं कि वो झारखंड की लता मंगेशकर हैं। बिल्कुल वो हमारे साथ है इस शो में, उनका स्वागत करते हैं और आज हम उनके इस संगीत के सफ़र के साथ उनकी आवाज़ भी सुनेंगे और जानेंगे Monica Mundu को, जो आज हमारे साथ इस शो में है। इस शो में आने से पहले या इस शो की शुरुआत से पहले मैं आपको बता दूं कि झारखंड की नागपुरी भाषा की संगीत की सफ़र, हालांकि ये तो सदियों से गाए जाते हैं, लेकिन इसे रेडियो में या टेलीविज़न पर या रिकॉर्डेड गानों की, की ज़िंदगी की सफ़र जो है वो शुरुआत होती है Monica Mundu और इनकी टीम, इन, जिसमें इनके हस्बैंड तेज मुंडू भी शामिल हैं। इन लोगों ने, मुझे ठीक ठीक याद नहीं, पर 80 या 90 के दशक के आसपास में पहली वीडियो आ, कैसेट निकाले थे जिनका नाम था प्रीत। और प्रीत के गाने इतने हिट हुए, इतने हिट हुए, आज तक उस गाने की या उस कैसेट एल्बम की जोड़ के गाने नहीं बन सके हैं। तो चलिए पहले स्वागत करते हैं इनका और इन्हीं से तारीख भी पूछ लेते हैं, यानी इनकी कैरियर, संगीत के कैरियर की उम्र और उस वीडियो एल्बम की, ऑडियो एल्बम की, की उम्र तकरीबन तकरीबन बराबर। स्वागत है आपका,
जोहार, नमस्कार सारे श्रोताओं को, सुरेंद्र जी आपको भी और आपके चैनल के लिए बहुत बहुत ढेर सारी बधाई। और बहुत सारे झारखंड के कलाकार इससे जुड़ रहे हैं, लाभान्वित हो रहे हैं, लोग जान रहे हैं। ढेर सारी शुभकामनाएं आपको हर तरह की।
बहुत बहुत शुक्रिया। आ, कई बार मैंने कोशिश की आपसे कि आपका इंटरव्यू कर लूं, पर अक्सर ऐसा होता था कि जब भी मैं आपसे वक्त लेने के लिए आपको फ़ोन करता था, आपकी तबीयत ख़राब रहती थी।
<laughs>
ये किस्मत मेरी बनी कि आप मेरे साथ इस शो में हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं वो प्रीत के दौर से ही, जो जो नागपुरी के साथ आपका प्रीत बना।
हाँ, एक्चुअली बिल्कुल, एक्चुअली प्रीत जो कैसेट था ये मेरे हस्बैंड तेज जी और भूषण जी पूरी सालिम सालेम टीम का था।
और संगीत के साथ। जी।
और ये इसके लिए मैं मैंने सौभाग्य सौभाग्यशाली हूँ कि इस टीम के साथ मैं जुड़ पाई। प्रीत कैसेट जो एल्बम है, आपने देखा होगा उसके जो कैसेट के जो फ्लैप में मेरी और मेरे देवर जी की तस्वीर है।
हम्म।
और जैसे कि आप सभी जानते हैं कि वो एल्बम मतलब सुपर डुपर हिट हुआ था उस वक्त। लेकिन मेरा दुर्भाग्य ये था कि उस वक्त मैं बाहर की किसी कंपनी में मैं बॉन्ड भर चुकी थी तीन साल के लिए।
अच्छा।
और उस एल्बम में गाना मुझे था, लेकिन आप मुझे कोरस में देख सकते हैं, मेरे मुझे फ़ोटो में देख सकते हैं, लेकिन मेरी आवाज़ आपको एकल रूप में आपको नहीं मिलेगा उसमें।
हम्म।
मैं ज़रूर कहना चाहूँगी उसमें जिन्होंने आवाज़ दिया बहुत ही मधुर तरीके से उन्होंने गाया, वो थी रीता रीता कुल्लू, है ना?
जी जी।
तो ये मेरा दुर्भाग्य रहा कि ऐसे एल्बम में मैं सिर्फ कोरस और तस्वीर के माध्यम से ही जुड़ पाई, लेकिन यहाँ हम रुके नहीं। जब मेरा बॉन्ड तीन साल का ख़त्म हुआ तो फिर मैं आई फ्लोरा के फ्लोरा के साथ, जिसके जी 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 <laughs> जी जी जी, उसके गाने आसाम में एक
फ्लोरा, फ्लो, फ्लोरा जी, वो भी अच्छी हिट रही, बहुत हिट रही वो भी। प्रीत के बाद सांझ आई, इसके बाद फ्लोरा आई थी वो ऑडियो कैसेट।
<laughs> जी जी जी।
जी, तब हम लोग
तो मैं समझती हूँ कि फ्लोरा से मेरी शुरुआत हुई। उसके गीतों को भी लोगों ने सराहा, पसंद किया और वो जहाँ तक मुझे याद है आसाम के किसी एमपी ने उसे परचेज़ किया था मेरे एक गीत को, पिया हमर नैन कर नींदिया तो चुरा के, वो एक फिल्म में आया था।
हम्म, ऐसे बताने से काम नहीं चलेगा, कुछ गुनगुनाने से, गुनगुनाइए तब बात बनेगी।
<laughs> हाँ, ये मेरे साथ साथ मेरी पूरी टीम का भी फेवरेट सॉन्ग है।
हम्म
और चूँकि ये गाना मैं जब गाई थी तो आप कह सकते हैं कि सिक्सटीन के बाद वाला एज था, मतलब वो प्यार वाला ही उम्र था और उसको गाने में मुझे बहुत अच्छा लगा था क्योंकि वो, वो जो सिक्सटीन से ट्वेंटी टू का दौर रहता है ना, उसमें चाहे लड़का हो या लड़की, एक नई दुनिया में रहते हैं, नए ख्वाब में रहते हैं और शायद उस ख्वाब का, उस सुनहरा जो सपना था ज़िंदगी का, उसको उकेरने का प्रयास हम लोगों ने किया था।
हम्म अच्छा। हम्म हम्म
<clears throat> गीत थे पिया हमर नैन कर निंदिया तो चुराई के, पिया हमर नैन कर निंदिया तो चुराई के, हाय मोके दीवानी बनाए देले, मोके दीवानी बना देली, ये गाना था जो मेरे बहुत दिल के करीब था।
वाह!
<laughs>
तो पिया ने नैन से आपको दीवानी बना दिया और आपने अपनी आवाज़ से <laughs> हाँ।
उस वक्त तो ख्वाब बुन रहे थे हम सभी, लेकिन मुझे नहीं पता था कि आ, जो सालिम टीम है वो मेरी ज़िंदगी का एक अहम पार्ट में शामिल हो जाएगा।
हिस्सा बन जाएगा, हिस्सा बन जाएगा। आ, आ, आगे आगे आपके आ, और इस संगीत के सफ़र में सुनते जाएंगे कुछ और गाने।
तो यही शुरुआत थी। <laughs>
ये आ, ये सिलसिला कैसे शुरू होता है आपका संगीत की दुनिया में आने का?
देखिए, मैं बचपन से म्यूज़िक की बहुत शौकीन रही और इसका श्रेय मैं दूंगी अपने पेरेंट्स को, क्योंकि मेरे बाबा बहुत अच्छा गाना गाते थे। मैं एक बंगाली परिवार से हूँ और मेरे बाबा बहुत अच्छा गाना गाते थे, लेकिन बाबा कभी स्टेज में परफॉर्म नहीं किए थे।
जी।
मेरी माँ भी बहुत अच्छा गाती थी, लेकिन मैं बाबा से ज़्यादा प्रेरित थी।
हम्म। हम्म।
और हमेशा हमारे घर में रेडियो विविध भारती खास करके ये बजा करता था और हम सभी सुनते थे।
हम्म।
और यही था, मुझे लगता है संगीत की ओर जो आकर्षण मेरा बढ़ा, वजह यही था। और मैं आज भी विविध भारती सुनती हूँ, आज भी फ़ैन हूँ।
हम्म।
तो रेडियो मेरी प्रेरणा है, प्रथम प्रेरणा बाबा के बाद।
अच्छा।
तो उस वक्त तो आप जानते होंगे सोरेन जी की उस वक्त टेप रिकॉर्ड नहीं हुआ करता था, बिरले ही किसी किसी के पास रहता था। हमारे पास जब तक आया था तब तक हम थोड़े बड़े हो गए थे, लेकिन रेडियो में एक बार ही गाना बजता था और फिर हम जो गाना पसंद आता था उस गाने का फिर से दोबारा इंतज़ार करते थे। क्यों? क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता था कि कोई गाना पसंद आया, हम लिख नहीं पाए,
आपके मनपसंद गीत। अच्छा, उसके बोल लिख कर नहीं रख पाए।
बोल उसके लिख नहीं पाए तो पूरा गाने, तो हम इंतज़ार करते थे कि दोबारा ये गाना कब आएगा।
जी। हम्म। उ, उस उस दौर में छोटी-छोटी पतली-पतली किताब भी मिलती थी गा, गानों के lyrics के।
गानों के मिलते हुए पच्चीस पैसे में मिलती थी, मुझे याद है।
जी।
तो वो वहाँ मिलती थी जहाँ सिनेमा हॉल रहता था, वहाँ बिकते थे।
हाँ।
तो उस वक्त वो जो दौर था, उस वक्त सिनेमा हॉल तक जाने के लिए पेरेंट्स का सहयोग ज़रूरी था, हम तो जा नहीं सकते थे और ऊपर से हम लड़कियाँ, उन्हें तो अनुमति बिल्कुल भी नहीं मिलती थी।
जी। हम्म।
लेकिन हाँ, हर हर वर्ष जब हम एक क्लास से उत्तीर्ण होते थे तो पापा हम सबको एक मूवी ज़रूर ले जाते थे। तो जो मूवी ले जाते थे उसकी उसके गाने की किताब हम ज़रूर खरीद लेते थे, जैसे नदिया के पार।
अच्छा। <coughs> मतलब वो वो आपको इनाम के तौर पर मिलता था पास होने का।
हम्म। <laughs> बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, नहीं मिलने से तो रोना धोना चालू हो जाता था, तो पापा को देना ही पड़ता था।
अच्छा। हम्म।
तो उस वक्त जब रेडियो बजता था, दोबारा जब इंतज़ार करते थे तो कब बजेगा ये तो हमें पता नहीं रहता था।
हम्म।
तो जहाँ बजा हमें माने इसका भी इंतज़ार नहीं रहता था कि हम कहीं से कॉपी लेकर आए, बस हाथ में पेंसिल होना चाहिए था, दीवार पे ही लिखना शुरू कर देते थे। उसके बाद भले छड़ी की मार खा लेते थे, ये कोई माने नहीं रखता था, गाने पूरे हो जाते थे।
मतलब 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 ये जुनून था आपका संगीत के पीछे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
छाया गीत जब भी बजता था रात में, रात के दस बजे, वो छाया गीत सुने बिना मैं सोती नहीं थी।
हम्म।
तो बहुत पिटाई भी पड़ता था क्योंकि सुबह सुबह उठना पड़ता था, मॉर्निंग स्कूल था, तो माँ बहुत नाराज़ होती थी।
हम्म। हम्म।
तो मेरे भैया मेरे शौक़ को देखते हुए, मेरे बड़े भैया, वो एक उस वक्त आया था एकदम माचिस की तरह शेप में छोटा सा रेडियो आता था, उसमें ईयरफोन लगा करके, और दादा मेरे को चुपके से वो दिए थे कि माँ को पता नहीं चलेगा ये माचिस जैसा दिखता है, तुम इसको लेके छाया गीत सुनना।
हाँ।
तो वो मेरा फेवरेट चीज़ था, वो मैं बिल्कुल एकदम प्राणों से भी ज़्यादा उसे बचा करके रखती थी। बैटरी डाउन होता था बहुत दुख होता था, <laughs> दादा को नॉक करती थी, लेकिन यही था हमारे मन का ये।
हाँ।
लेकिन मैं आपको ये बता दूं,
प्रोफेशनल प्रोफेशनल फील्ड में कैसे आए? मतलब प्रोफेशनल सिंगर के रूप में, यानी स्टूडियो में गाना, गाने का रिकॉर्डिंग करना, ये इसका मौका पहला ब्रेक कैसे मिला आपको?
जब थोड़ी बड़ी हो गई तो स्कूल के प्रोग्राम सब में भाग लेने लग गई, तो लोग जानने लगे कि ये बच्ची गाती है।
हम्म।
तो एक विभू काकू थे और पिंटू दा थे, दोनों अभी नहीं रहे, तो वो लोग रेडियो का प्रोग्राम सब करते थे।
हम्म। हम्म।
तो उनके साथ साथ मैं ग्रुप में गाया करती थी, कभी 26 जनवरी, कभी 15 अगस्त, कभी कुछ कुछ में इस तरह गाया करती। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं गाने में आने से पहले मैं डांस किया करती थी।
अच्छा।
पहले मैं डांस में आई, नृत्य में आई, उसके बाद मैं गाने में आई।
गाने में आए, हाँ।
हाँ, इसकी भी एक कहानी है, मैं आपको बता ही देती हूँ। क्योंकि जब ये डांस और गाने का शौक़ तो बचपन से ही था हमें, और मैं उस वक्त आप जानते होंगे कि घर घर जा कर के गुरु गाना सिखाया करते थे।
हम्म हम्म।
अभी जैसे हम लोग एक पर्टिकुलर एक जगह में जाते हैं, आज भी कई जगह हैं गुरु आते हैं घर पे सिखाने के लिए।
हाँ।
तो उस वक्त मेरे गुरु श्री गणेश मिश्रा जी घर घर जा कर के गाना सिखाते थे, और वो एक दिन तय रहता था कि वेनसडे को इसके घर, थर्सडे को इसके घर, मंडे को इसके घर, संडे को अपने घर।
अच्छा।
तो वहाँ एक मैं ज़रूर नाम लेना चाहूँगी, वो भी मेरे प्रेरणा स्वरूप ही हैं, शिखा चटर्जी, है ना। तो एक जगह था जहाँ पर हमारी फ्रेंड्स डांस किया करती थी, तो शिखा चटर्जी गाना गाती थी, वो भी मेरे गुरु से ही सीखती थी, तभी तक मैंने ज्वाइन नहीं किया था।
हम्म। हम्म।
तो वो चैती दत्ता जी थी जिनके यहाँ हम लोग डांस सीखते थे। तो डांस की भी एक कहानी है कि डांस का शौक़ था तो उसमें भी पापा एक्चुअली पापा चाहते थे कि हम लोग अच्छे से पढ़ाई लिखाई करके जो हर पेरेंट्स चाहते हैं कोई अच्छे जॉब में जाए, ये कोई ये बात नहीं है, सारे पेरेंट्स चाहते हैं।
हम्म, क्या अच्छी अच्छी हाँ हम्म,
और वो दौर थोड़ा आप समझ ही सकते होंगे कि उस वक्त लड़कियां डांस कर रही है, गाना गा रही है, इधर जा रही है, उधर जा रही है, थोड़ा सा दूसरे तरीके से देखते थे, हाँ अटपटा सा लगता, हाँ।
अटपटा सा घर वालों को लगता था। हम्म,
लेकिन शौक तो शौक है, जिसमें जुनून हो गया वो तो छोड़ नहीं सकता ना। तो हमारे यहाँ एक छोटा सा स्कूल हुआ करता था, शिशु बिहार नाम था, तो उसमें एक टीचर डांस सिखाया करती थी। तो उनको वहाँ उन्हीं को एंट्री मिलती थी जो वहाँ सीखते थे, और नहीं तो आया दीदी गेट से अंदर भी नहीं जाने देती थी।
अच्छा।
तो आया दीदी से किसी तरह पहले तो दोस्ती किया मैंने, उसके बाद वो बोले देखो अंदर तक नहीं जा सकती हो, बाहर से ही जो देखना है देखो। तो कैसे देखना है, तो कुंडी जो लगी हुई रहती है ना, आपने देखा होगा दरवाजे में कुंडी, तो कुंडी जब लूज़ होता था ना तो उस कुंडी को खोल करके कहीं और फिट किया जाता था, तो उसमें होल रह जाता था।
हम्म, अच्छा।
तो उस होल से मैं, मैं एकदम गौर से देखती थी कि कैसे डांस हो रहा, उस होल से देख करके मैं घर आती थी। और घर में हाँ, उसका भी एक ये था कि हमारे यहाँ बहुत बड़ा मिरर नहीं था कि हम उस मिरर में देख करके ख़ुद को देख करके करें।
फिर वापस रियाज करती थी। हम्म,
तो क्वार्टर में पले बढ़े हैं, मिरर था लेकिन वो पूरा बॉडी दिखे ऐसा मिरर नहीं था।
हम्म,
तो फिर क्या करें अब, हम कैसे जाने कि हम कैसा डांस करें, मेरा हाथ कैसे जा रहा है, मेरा पैर कैसे जा रहा है। मोबाइल का भी ज़माना नहीं था, खुद को देखना मुश्किल ही था।
हम्म।
तब मैं लाइट की परछाई पे मैं डांस करती थी और उस परछाई को देख करके मैं खुद को जज करती थी कि मैं कर पा रही हूँ कि नहीं।
अपने स्टेप्स को आप, क्या बात है। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, बड़ी लंबी आ, कहानी आपकी होने वाली है, इसलिए मुझे आ, लगता है कि ब्रेक ले लेना चाहिए आपको बीच।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक के बाद Monica Mundu जी से कुछ और दिलचस्प कहानियों के साथ इनके सुर की ताशीर भी लेंगे। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं The Soren Show. The Soren Show में हमारे साथ आज हैं नागपुरी, भोजपुरी, बांग्ला, संथाली, उरांव, पता नहीं कितने कितने भाषाओं में गाना गा चुकी Monica Mundu. बहुत मुझे लगता है कि एक आध हजार से तो ज्यादा ही गाना आप गा चुकी होंगे अब तक।
बिल्कुल बिल्कुल, उससे बहुत ज़्यादा है।
गिनती आपको याद है या भूल गई?
नहीं, गिनती तो याद नहीं है, लेकिन इतना मैं कह सकती हूँ पाँच हज़ार से ऊपर ही होगा गाना।
पाँच हजार?
हाँ, उससे ऊपर ही होगा <laughs> हर भाषा को मिलाकर।
चलिए, हर हाँ, हर भाषा को मिला करके।
<laughs>
संथाली में भी आपके गाने मुझे सुनने को मिले हैं, इसलिए अब मैं आपको संथाली गाने तो नहीं कह सकता इसलिए क्योंकि उनके बोल आपको याद नहीं होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। <laughs> नहीं, दो लाइन मैं गा सकती हूँ बिल्कुल।
अच्छा, एक संथाली वाला सुनाइए प्लीज, कौन सा गाना?
<laughs> एक गाना मैं दो लाइन जो मुझे बहुत पसंद है, ये एल्बम का नाम था झूड़ बहा।
अच्छा,
वो आप देखेंगे आपको पता चलेगा, बहुत ही हिट एल्बम हुआ था। मुझे याद है एक बार मैं आ, ये गई थी जहाँ संथाली लोग ज़्यादा, क्या जगह का नाम है?
लुगुबुरु।
नहीं नहीं
जगह मतलब बंगाल में, उड़ीसा में, झारखंड में,
नहीं नहीं, वहाँ संथाली और मैथिली लोग बहुत ज़्यादा रहते हैं। क्या जगह का नाम है, नाम याद नहीं आ रहा।
पारसनाथ।
नहीं नहीं
हम्म। अच्छा, याद आएगा तो फिर हम जी।
याद नहीं आ रहा ना, <laughs> याद आएगा तो मैं बताऊंगी। खैर वहाँ मैं गई थी तो वहाँ हिंदी टीम भी गया था और नागपुरी टीम भी गई थी।
हम्म। अच्छा। हम्म।
मुझे स्पेशली बुलाया गया था झूड़बहा एल्बम के गानों के लिए, और मैं वहाँ गई, दो दो टीम थे, तो कोई भी टीम जब चढ़ रही है तो पब्लिक हल्ला कर रही है, Monica Mundu, Monica Mundu, Monica Mundu को भेजा जाए।
हम्म।
तो दो गाने हुए, फिर Monica Mundu गई, फिर दो गाने हुए, फिर Monica Mundu हल्ला हो रहा है, फिर मैं जा रही हूँ।
हम्म।
तो इस तरह से हिंदी टीम को मौका ही नहीं दिया गया चढ़ने के लिए।
अच्छा।
हाँ, और रात भर मैं सिर्फ झूड़बहा का गाना गाई और बार बार रिपीट कर करके, नहीं आप वही गाइए, लेकिन आप वही गाइए।
अच्छा।
तो इस तरह से हम लोग, एक गाना था झूड़ पर झूड़ बहा बग्गा दिल रे लेके चंपा बाहा, ये गाना था, वो बहुत हिट हुआ था।
अच्छा। हाँ।
दूसरा गाना था कुक्कू डुबुर माला पोता दाया गिमरा गा गाते लगी, ये था गाना था।
ये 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 बड़ी दूसरी वाली मैंने भी सुनी है, वीरा की बहुत खूबसूरत गीत है इसके।
<laughs> जी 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 हाँ,
आ, <clears throat> आप बंगाली फैमिली में पले बढ़े, उस परिवार से आई और इतने सारे ट्राइबल लैंग्वेज को आपने अडॉप्ट कर लिया, अपने सुर में आपने उसे ढाला, कितना मुश्किल था?
बिल्कुल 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 जी। मुझे लगता है संगीत की कोई भाषा नहीं होती है, संगीत के सुर होते हैं, ताल होते हैं, और शब्द सब शब्दों को जो आप कहना चाहते हैं उसे समझने का बस फेर होता है।
हम्म,
क्योंकि इंसान के भाषा कई हैं, लेकिन फीलिंग्स तो वही है ना।
हम्म।
हम हमारी जो भावनाएं हैं वो कहीं अलग तो नहीं है। शब्दों को हम अपने शब्दों में लिख लेते हैं, जो भी शब्द रहते हैं, बस भाषा की जानकारी नहीं होने से जिन्हें जानकारी है उनसे पूछ लेते हैं कि ये क्या कह रहा है, उसी फीलिंग्स के साथ फिर हम गाना गाते हैं।
मतलब एक बार जब आपको समझ में आ जाए कि सामने वाला या मत, मतलब इस गाने के बोल क्या हैं, तो भाव आप अपने अंदर ले आते हैं।
बोल क्या है, हाँ बिल्कुल, मैं समझ लेती हूँ कि किस लिए है, क्यों है और किस तरीके से मेरे को गाना है, तो उसको समझने के बाद ही मैं गाने को गाती हूँ।
हम्म।
और मैं जो भाषा के जानकार हैं, मैं पसंद करती हूँ उनके सामने गाना, ताकि मुझसे कहीं चूक भूल ना हो जाए।
हम्म।
हाँ।
मतलब वही वो वो सुधार वो वो सुधार जी।
वो बैठे रहते हैं, जो राइटर रहते हैं वो बैठे रहते हैं वहाँ पर, और अगर कहीं मुझे कठिनाई होती है तो मैं उनसे पूछती हूँ, कहीं मैंने शब्द तो गलत नहीं बोले, क्योंकि मैं आज भी डरती हूँ गलतियों से, और मैं नहीं चाहती हूँ।
जी। हम्म। हर किसी को डरना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
आ, आपके जब ये संगीत की दुनिया में आप आ गए, रच बस गए, इसके बाद आपको सबसे मतलब आपके बेहतरीन गानों की जो एक श्रृंखला है, वो दौर कौन सा रहा?
तो जी, ये आप कह सकते हैं 92 से शुरू हुआ।
हम्म।
उसके बाद मैं किसी भी वक्त को मैं बुरा नहीं कहूँगी, बस एक दौर आया जब आ, सी सी डी से, कैसेट से सीधे सीडी पर आया, उस वक्त हमें थोड़ा सा परेशानी हुआ। उसके बाद पेन ड्राइव पे आ गया, तो उस वक्त भी कठिनाइयाँ हुई, क्योंकि कैसेट का दौर चला गया तो जो प्रोड्यूसर्स थे उन्हें भी कठिनाई हुई, क्योंकि एक बार में पेन ड्राइव में आपका गाना चला जा रहा है, डुप्लीकेट डुप्लीकेट हो रहा है, सीडी का भी पायरेसी हो रहा है, तो थोड़ा मार्केट डामाडोल हुआ था।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन ईश्वर की दया से हमने काम नहीं रोका, और भले गति थोड़ी धीमी हो गई, लेकिन हम चलते रहे हैं, और आज भी श्रोताओं के प्यार के कारण आज भी गा रहे हैं, इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद।
हम्म। हम्म। ये ये आ, कैसा लगता है कि एक मेन स्ट्रीम इसलिए कह लेते हैं क्योंकि पूरी देश आ, हिंदी भाषा के गीत सुनता है, यानी बॉलीवुड, और एक आपके सीमित ऑडियंस है जो उस भाषा को समझता है या जानता है, तो इन दोनों के बीच में आपको कभी ऐसा लगता है कि काश मैं हिंदी में गाती या आ, मतलब आ, जैसे बॉलीवुड की आप सिंगर होती तो आपकी शोहरत, आपको जानने वाले लोग, सुनने वाले लोग का एक बड़ा समूह होता, बड़ी संख्या होती?
<laughs> बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म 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 हम्म।
देखिए, इसे मैं झूठ नहीं कहूँगी, हर सिंगर्स को लगता है कि मेरा समूह बड़ा हो, है ना, लेकिन इसके लिए मैं दुखी भी नहीं हूँ, क्योंकि झारखंड ने जो मुझे पहचान दिया है, शायद मैं बाहर जाती तो वो पहचान मिलने में थोड़ी देर लगती या तो तुरंत मिलती, कुछ कहा नहीं जा सकता है।
हम्म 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 हम्म।
लेकिन झारखंड के लोगों के साथ काम करके, उनके मन को, उनकी भावनाओं को समझ करके, यहाँ सबसे बड़ी बात है, यहाँ पॉलिटिक्स नहीं है वैसा। आप बाहर जाएं नहीं है, लोग एकदम निश्चल निष्पाप एकदम खुल के मिलते हैं, अपनी बातों को सरलता के साथ रखते हैं।
लोगों में नहीं है।
आ, मुझे भेदभाव नहीं दिखता और भाषा में बहुत प्यार है, इसमें अपनापन है। ये शायद उसका भी श्रेय मैं बाबा को ही दूंगी और हमारी मुरी वाली को दूंगी, क्योंकि मैं जब छोटी थी तो हमारे घर एक मुरी वाली आया करती थी, उसे हिंदी नहीं आता था, वो नागपुरी में ही बात करती थी और इतना मीठा लगता था उनका बात।
हम्म हम्म। अच्छा।
हम लोग बोल नहीं पाते थे लेकिन हम लोग समझते थे क्या कह रही है।
हाँ, हाँ।
तो बाबा टूटे फूटे तरीके से उनसे नाग सादरी में ही बात करते थे और वो मुढ़ी वाली मेरे को बहुत पसंद थी, बहुत प्यार करती थी। तो उन उनके कारण नागपुरी भाषा से मेरा लगाव थोड़ा ऐसे ही बढ़ चुका था और मुझे नहीं पता था कि मैं एक दिन नागपुर झारखंड में झारखंड की गायिका के रूप में जानी जाऊंगी।
हम्म हम्म, और नागपुरी भाषा में आप
बिल्कुल हाँ, इसके लिए मैं अपने श्रोताओं को कितना भी कोटि भी धन्यवाद दूंगी तो शायद कम होगा। मैं ऋणी हूँ अपने श्रोताओं की, जो जिन्होंने मुझे पसंद किया, मुझे अपनाया।
बिल्कुल। अब मेरे मेरा ख्याल है कि आज भी नब्बे फीसदी आपको सुनने वाले ये नहीं जानते होंगे कि आप झारखंडी नागपुरी हैं या फिर आप बंगाली हैं।
बिल्कुल <laughs> बिल्कुल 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 नहीं जानते।
एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, लेकिन इस प्रोग्राम को देखने के बाद लोग जान जाएंगे और इसके बाद आपकी तारीफ करेंगे कि आप बांग्ला भाषा से रहते हुए आपने झारखंडी भाषा में इतने गीत गाए कि और लोगों को इतना झुमाया, इतना नचाया, क्या इतना मनोरंजन किया।
हाँ हाँ। <laughs>
एक छोटा सा
ऐसा नहीं है कि मुझे बाहर के लिए मौका नहीं मिला, मुझे ऑफर मिला था, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि मैं जहाँ हूँ शायद वहीं के लिए हूँ और अगर बाहर का काम मैंने किया भी, बाहर का काम मैं करूँगी तो यहीं से करूँगी, जो भी करना होगा यहीं से करूँगी।
हम्म हम्म हम्म।
आ, मैं कहीं बाहर जाके अपना झारखंड नहीं छोड़ पाऊँगी। इसलिए मेरी शादी भी मैंने झारखंड में किया क्योंकि मुझे झारखंड बहुत प्यारा है।
चलिए एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं।
<laughs> बिल्कुल।
ब्रेक के बाद आते हैं तो झारखंड से थोड़ा और प्यार बढ़ाते हैं, झारखंड के कुछ और गाने सुनते हैं, गुनगुनाते हैं।
<laughs>
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं The Soren Show और The Soren Show में हमारे साथ हैं Monica Mundu। इस तीसरे सेगमेंट की शुरुआत से पहले हम आपकी एक गाने ही सुन लेते हैं, बातचीत का सिलसिला तो चलता ही रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल। मैं, अ, मेरे दिल के करीब का एक गीत है जो जिसे मैंने और हरिंदर भाई ने गाया था। आ, लोगों ने बहुत पसंद किया था इस गाने को। मैं उसे दो लाइन गाना चाहूँगी। चूड़ी ना लागे मोर दिल है के, जोगाए रखबे दिल में बेसे। चूड़ी ना लागे मोर दिल है के, जोगाए रखबे दिल में बेसे। नहीं रे नहीं तुई तो मोके दिले जिंदगी, कहियो तोर दिल मुई तोड़बो नहीं। चूड़ी ना लागे मोर दिल है के, जोगाए रखबे दिल में बेसे। ये एक प्यार है, अ, जो उस दौर को याद दिलाता है जब लोग गिफ्ट में अपने गर्लफ्रेंड को चूड़ियाँ दिया करते थे।
हम्म। चूड़ियाँ दिया।
<laughs>
आ, ये आ, इसी तरह के सिलसिले ज़िंदगी में चलते रहें कि प्यार बना रहे।
बना रहा है, बिल्कुल बिल्कुल।
भोजपुरी से कभी आपको प्यार हुआ?
मैं तो कह रही हूँ मुझे हर लैंग्वेज से प्यार है।
हम्म।
हर लैंग्वेज से, आप किसी भी लैंग्वेज का बात करेंगे तो मुझे प्यार नहीं है मैं ये नहीं कह सकती।
हम्म।
बस उस भाषा में आ, किस तरह की आप बातें सुन रहे हैं, किस तरह के गाने सुन रहे हैं, ये डिपेंड करता है। भोजपुरी में मैं शारदा सिन्हा जी की फ़ैन हूँ, मुझे उनका गाना बहुत पसंद है।
हम्म।
बनिया के जहाज से पलटनिया बनिया यहाँ पिया, ले ले यहाँ हो, ले ले यहाँ हो, पिया से नूर बंगाल के हो, ले ले यहाँ हो, पिया से नूर बंगाल के। कैसे कह सकते हैं आप कि भोजपुरी से प्यार नहीं हो?
कोई गाना गाने का मौका मिला आपको भोजपुरी में?
<laughs> हाँ, कई गाने मैंने गाए हैं, लेकिन मुझे याद नहीं है, मुझे डायरी देखना पड़ेगा, मैं ज़रूर सुनाऊंगी।
अच्छा, चलिए कोई बात नहीं।
<laughs>
अच्छी, आ, नागपुरी के एक सफ़र की शुरुआत, मतलब नागपुरी की एल्बम और संगीत की दुनिया की शुरुआत की आप लोग कड़ी हैं, और आज जो नागपुरी आप देख रहे हैं या सादरी देख रहे हैं, क्या फ़र्क देखते हैं, क्या तरक्की देखते हैं?
फ़र्क अगर ये कहें तो बहुत है।
हम्म,
आज का जो नागपुरी गाना आप सुनते हैं, जो भी गाने सुनते हैं, वो रिदम बेस्ड है।
हम्म,
शब्दों पर बहुत कम ध्यान दिया जा रहा है, जिसकी आवश्यकता है।
मतलब बोल बोल बड़े हम्म
बोलों, बोल पर बहुत कम ध्यान दिया जा रहा है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि गलती उनकी नहीं है जो ऐसे गाने निकालते हैं, गलती हमारी भी है, हम सबकी है। अच्छे शब्द तभी निकल पाएंगे जब आप उसमें डूब पाएंगे या आप उस भाषा की जानकार होंगे, भाषा को जानते होंगे, आप थोड़ा पढ़े लिखे भी होंगे, तो शब्द तभी निकलेंगे आपके निखर करके।
हम्म
बड़े-बड़े लोग अच्छे-अच्छे गाने लिख करके गए हैं, लेकिन अभी एक चीज़ मैं देखती हूँ कि स्टूडियो में बैठते हैं लोग और बैठ करके चलो गाना बनाना है, बना लेते हैं, चलो ना ये धुन आ गया इस पे बना लेते हैं, इस पे थोड़ा लिखिए ना, थोड़ा सा दो लाइन आप लिख लीजिए, दो लाइन हम लिखे, दो लाइन, तो इस तरीके से गाना बनता है। हम गाने को सुनते हैं, गाते हैं और स्टूडियो से एक कदम बाहर निकलते गाने भूल जाते हैं।
हम्म
लेकिन अभी कुछ गाने बहुत अच्छे आ रहे हैं, शुरुआत हो गई है, आने लगे हैं।
हम्म
सत्या जी के गाने भी आपने सुना होगा, सत्या वो भी बहुत अच्छा गाना लिखते हैं, गाना बनाते हैं, उनके गीत भी हम लोग गा रहे हैं और उम्मीद है कि आगे आपको सभी को अच्छे अच्छे गाने सुनने को मिलेंगे। शुरुआत तो हो चुकी है, कई गाने आ भी चुके हैं, तो जो भी है, समय समय तो बदलता है, है ना।
हम्म हम्म, देखिए सब देखिए समय बदलता है, ऑडियंस भी बदलते हैं, गाने वाले लोग भी बदलते हैं, लेकिन ढाई तीन दशक से आप नहीं बदली हैं।
हम्म, ऑडियंस भी बदलते हैं, हाँ बदलते हैं, बदलते हैं।
आप आज भी आज भी उतनी प्रासंगिक हैं जितने तीन दशक ढाई तीन दशक पहले थे।
<laughs> हाँ, ये ईश्वर की दया है, आप सबों की प्यार है, आप सबों का प्यार है।
तो हम उम्र बढ़ती जाती है, हाँ, वक्त गुजरता जाता है, आपकी आवाज़ जो है, आवाज़ की खनक नहीं कम हो रही है।
बिल्कुल। <laughs>
आ, ये ये आ, गानों के जो आ, आज की जो आप मैंने कहा कि धुन पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, रिदम पर।
नहीं, रिदम पर जी, क्योंकि वो आप गाना सुनेंगे कहीं भी, कोई भी पार्टी में, त्योहारों में, तो आपको बहुत ज़्यादा डिडंग डिडंग नक डंग डंग नक डंग, बहुत ज़्यादा, माने एक ही तरह का जो रिदम है।
हम्म।
हाँ
अच्छा, ये ये एक चीज़ की कमी मुझे दिखती है।
हाँ हाँ,
हालांकि जब मैं मैं प्रीत की बात करता हूँ तो उसमें लव सॉन्ग भी है, सैड सॉन्ग भी है, रोमांस भी है, आ, कुछ आ, जैसे आ, कुछ सोशल मैसेज वाले गाने भी है, जनी मन कर फैशन, हाय रे फैशन, कभी पुराना नहीं हो।
सारे चीज़ है, हाँ बिल्कुल। <laughs> कभी पुराना नहीं होने वाला, ये तो बदलता ही जाता है।
हाँ, मतलब उसका लव और रोमांस या, या सैड से कोई मतलब नहीं है।
<laughs> नहीं नहीं,
हाँ, वो हालात बता रहा है कि हमारे हमारे दौर हमारे कैसे बदल रहे हैं।
बिल्कुल, मतलब पहले के जो गाने थे ना, उस पे आप अपने ख्वाबों को बुन सकते थे।
तो हम्म,
आज के गाने में आप बंध जाते हैं कि ये क्योंकि अब वीडियो भी आ गया है, वीडियो जो दर्शाता है, डायरेक्टर जो दिखाता है, आप उसमें खो जाते हैं। आपको वो नहीं आता है कि हम अपने सपनों में खोएं। पहले के गाने आप सुनेंगे तो आप अपने सपनों को बुन सकते हैं उस गानों के दौरान।
तो मैं वही कह रहा था कि अब जो है वैसे जीवन के हर पहलू को लेकर गीत नहीं बन रहे, मतलब सिर्फ वही रिदम है, बस आपको नाचना है।
बिल्कुल।
जबकि गानों में, गानों को जिनको आप घरों में बैठ करके एकांत में भी सुन सके गाने, वैसे गाने नहीं बन रहे हैं।
बिल्कुल। नहीं, अब बन रहे हैं। मैंने कहा ना कई गाने अभी आपको मिलने वाले हैं। आ, बहुत अच्छे अच्छे गाने अब अब बनने लगे हैं।
अच्छा।
जैसे कि आप चाहेंगे कि रेडियो में बैठ के सुने, थोड़ा अपने मन की बात को थोड़ा सुने, तो ऐसे गाने अब आने लगे हैं।
हम्म।
और कुछ एक मैंने भी गाया है। <clears throat> मैं आपको भेजूंगी गाने।
अब आप सुनाने वाली थी।
<laughs> हाँ, मैं सुनाने वाली थी, लेकिन आपने रोक दिया मुझे। आप डायरी मत पकड़ो, आपने कह दिया तो मुझे देखना पड़ेगा ना।
अच्छा, कोई बात नहीं।
<laughs> नए गाने जैसे कि मैंने कहा कि मैं भूल जाती हूँ, निकलती हूँ तो।
आ, हम जब, जब आएंगे, हम्म, हाँ, आ, जब आएंगे सुन लेंगे।
<laughs>
आ, नागपुरी की दुनिया बहुत छोटी है, बहुत सीमित है, बहुत संघर्ष भी है।
जी जी।
क्या लगता है कि आ, आज के इस दौर में,
हम्म
ग्लोबल दौर में कहें, इसलिए कि ग्लोबल दौर कहना इसलिए ज़रूरी है कि हम आ, कोरियन संगीत भी सुन रहे हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, आजकल के बच्चे सारे लोग सुन रहे हैं।
आ, हाँ, वही कह रहे हैं। तो वहाँ हमारी झारखंडी नागपुरी संस्कृति कितना अपने आप को उसके साथ संघर्ष कर
नहीं, मैं उसके साथ बिल्कुल नहीं तुलना करना चाहूँगी, ना ही जोड़ना चाहूँगी।
बच कर, मैं तुलना नहीं कर रहा हूँ, मतलब क्या हमारे ऑडियंस बंधे रह पाएंगे?
हाँ हाँ बिल्कुल, अगर अच्छे गाने बनेंगे, आज भी बंधे हैं, केवल झारखंड में ही नहीं, केवल इंडिया में ही नहीं, भारत में ही नहीं, बल्कि फॉरेन से भी, भी हमें कॉल आता है कि मैम ये इस टाइप का गाना और चाहिए, वो चाहिए।
हम्म,
तो हमारे लोग जहाँ जहाँ हैं, कहाँ नहीं हैं आप कह सकते हैं, जहाँ जहाँ हैं वहाँ से जब कॉल आता है, वो जब मैसेज करते हैं, आप नेट पे देख सकते हैं।
हम्म,
तो मैं बिल्कुल बिल्कुल निराश नहीं हूँ कि हमारे लोग जहाँ जहाँ हैं हमारे गाने बजते हैं, बजते रहेंगे। और एक दिन ऐसा भी मुकाम आएगा कि आज मैं कह सकती हूँ, आपने M S Dhoni untold story देखा है, उसमें जानी मनकर फैशन का ही म्यूज़िक को मांग करके लिया गया है, उस म्यूज़िक को डाला गया है, तो कुछ तो है ना।
हम्म, हम्म,
हाँ, हम वहाँ तक अपनी अपना झंडा नहीं गाड़ पा रहे हैं, लेकिन देर है अंधेर नहीं है, हम ज़रूर झंडा गाड़ेंगे।
इतना तो ज़रूर है कि झारखंडी म्यूज़िक के साथ अगर आ, फ्यूज़न किया जाए तो एक नई संगीत निकलेगी जो जो बॉलीवुड के लिए भी बिल्कुल नया और अनूठा होगा।
बिल्कुल बिल्कुल
कई लोगों ने इस पर आ, काम भी किए।
बिल्कुल।
आ,
जी, मुझे भी आप इंस्टा में मुझे फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे मैं मैंने अपने बेटे के साथ किया है ऐसा फ्यूज़न किया है नागपुरी और इसका इंस्टा में आप देख सकते हैं।
अच्छा।
तो शुरुआत मैंने कर दिया है और कई गाने जो आजकल के यंगस्टर्स पसंद करते हैं, जैसे आपने कहा कोरियन गाने या इंग्लिश का ही कोई गाना अगर है तो उसको हम किस तरह से नागपुरी में हम उस उनके शब्दों को, उनकी भाषा को समझा सके, इसका भी प्रयास हमने शुरू कर दिया है।
बिल्कुल। हाँ।
मैं करती रहूँगी और ये आते रहेगा।
मतलब ये ये टास्क मैं आपको देके जा रहा हूँ कि इसके इस पर ज़रूर काम करिएगा, कोशिश कोशिश करिएगा।
<laughs> ज़रूर ज़रूर ज़रूर।
नागपुरी के साथ संघर्ष, आ, एक शब्द जो है जल जंगल ज़मीन जो जितना जुड़ा हुआ है नागपुरी के साथ, क्या इस संघर्ष को आ, आपको दिखता है कि नागपुरी की इंडस्ट्रीज़ में कभी कभी इसका रिफ्लेक्शन आपको दिखाई दिया?
हम्म, बिल्कुल।
क्योंकि झारखंड में जिन मुद्दों को लेकर के आम आवाम लड़ती रही है, क्या उन मुद्दों को, को, को कभी संगीत में ढाला गया, संगीत में सुनाई दिए?
हम्म, बिल्कुल, मैंने सुना मधु मंसूरी जी को, गांव छोड़ब नहीं, जंगल छोड़ब नहीं, माई माटी छोड़ब नहीं, लड़ाई छोड़ब नहीं।
वो इकलौता उदाहरण है, लेकिन मेन मेन
हाँ, नहीं और भी हैं कई गाने, मुंडा जी का भी गाने हैं। तो मेन बात ये है ना कि ऐसे गीत कभी कभार ही आपको सुनने को मिलता है और को उसके श्रोता बहुत सीमित हो जाते हैं ऐसे गानों को।
हम्म
लेकिन अब मुझे ऐसा लगता है कि हमारे झारखंड के जो यंगस्टर्स हैं इस चीज़ को समझने लगे हैं। हमारे जो कहेंगे धरती का जो लूट है उसको भी समझने लगे हैं।
हम्म
और चूँकि उस जब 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 चला गया तब तो चला गया।
क्योंकि मुझे ये मुझे मुझे ये महसूस होता है कि हमारे गीत संगीत में गांव में कोई गा रहा हो तब बात बात अलग है, बट उसका कमर्शियल वर्जन जब आता है तो आदिवासियों के मुद्दे छूट जाते हैं, सिर्फ प्यार रोमांस, हाँ वही रह जाता है।
हम्म, बिल्कुल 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 सही कहा आपने, बिल्कुल सही कहा आपने। और मैं आपको बता दूं, सचमुच दो तीन दिन पहले ही एक राइटर बहुत अच्छा लिखते हैं प्रभाकर जी, उन उनसे मेरी बात हुई और मैंने इसी मुद्दे पर गाना लिखने को मैंने कहा कि कुछ तो रह जाए हमारे हिस्ट्री के लिए।
हम्म हम्म
जैसे मुझे बहुत पसंद है लता जी के गाए ऐ मेरे वतन के लोगों, है ना।
बिल्कुल,
तो हमारे झारखंड में भी कई लोग हैं जो आज भी जो कर गए वो तो कर गए, आज भी लोग कर रहे हैं, तत्पर हैं, उसे बचाने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी भाषा, अपनी ज़मीन, अपनी संस्कृति को बचाने का प्रयास कर रहे हैं।
क्योंकि
तो बिल्कुल ऐसा जुनूनी संगीत गीत होना ही चाहिए।
क्योंकि मैं देखता हूँ कि जब सरकारी प्रोग्राम में या कोई ऐसे ओकेजन में जब नागपुरी गाने बजाए जाते हैं तो नागपुर का कोरा छोड़ करके कोई गाने दूसरे नहीं नहीं मिलते मुझे।
वैसे नहीं मिलते, राइट।
तो
मैं है, ऐसा नहीं है कि नहीं है, लेकिन पता नहीं क्यों सिंगर्स, या तो आप कह सकते हैं सिंगर्स माहौल देख करके नहीं गाना चाहते हैं, या सोचते हैं कि ये गाना अभी देना सही नहीं होगा। तो उसी तरह से मनपूरन नायक का नाम आपने सुने हो सुने होंगे, तो उनके पास भी कई गाने हैं जो बहुत अच्छे हैं।
जी जी।
मकरा कर जाल में बाघा बाझी गेल, के के कहूँ के सुनी के पतियाए।
हाँ हाँ,
तो ये सब जो एकदम ठेठ टिपिकल गान, गाने हैं ना, जो शब्द के तीर छोड़ते हैं ना, वैसे गाने को रिकॉर्ड करके हम नहीं छोड़ पा रहे हैं, ये हमारा दुख है। तो इस पर हम लोग लगे हैं और आपको कई गाने अब मिलने शुरू हो जाएंगे।
हम इंतज़ार करेंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आते हैं तो संगीत का सरकार के से क्या सरोकार है, जरा यह भी सुन लेते हैं। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं The Soren Show. The Soren Show में हमारे साथ है झारखंड की senior most singer Monica Mundu. इनके गानों की तारीफ न सिर्फ झारखंड में, झारखंड के बाहर, उड़ीसा, बंगाल, असम, कितने राज्यों में जहां भी झारखंड के लोग बसते हैं या झारखंडी भाषा से जिनका लगाव है, वो इन्हें जरूर सुनते हैं, वो इन्हें जरूर जानते हैं। मोनिका जी, आ, बड़ा गंभीर सवाल है।
हम्म।
सवाल यह है कि सरकार का झारखंडी गीत संगीत से कितना जुड़ाव है, कितना नाता है?
देखिए, जुड़ाव नहीं है आप नहीं कह सकते हैं, है ना, और मैं भी नहीं कहूँगी।
हम्म,
संगीत तो ऐसी विधा है कि हर एक के दिल को भाता है, जबकि पेड़ पौधे जंतु जानवर सबको भाता है, तो सरकार कैसे नहीं जुड़ेंगे, है ना, उनका जुड़ाव है।
हम्म, हम्म,
लेकिन इस पर सही जो कार्य होने चाहिए, संगीत और खेलकूद को मिक्स कर दिया गया है, इसका मुझे दुख है। संगीत एक अलग विधा है, खेलकूद एक अलग विधा है। तो जब तक इन दोनों का फ़र्क नहीं पता चलेगा तो झारखंड का गीत संगीत को सही तरीके से पनपना थोड़ा सा मुश्किल है।
हम्म,
तो इसके लिए मैं रिक्वेस्ट भी करूँगी सरकार से कि इस विषय पर थोड़ा विचार किया जाए।
वो संकी-, संगीत नाट्य अकादमी की भी बात उठती रहती है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
जी।
तो ऐसा नहीं है कि नहीं हो रहा। आप जैसे खेलगांव में आप देखे होंगे वहाँ अकादमी खोली गई है, लोग सीख रहे हैं, सिखा रहे हैं, लेकिन वो एक ऐसी जगह पर है, ये तो दो तीन जगह संस्था होने चाहिए ना।
जी।
वो इकलौता संस्थान है जहाँ पर एकदम खेल गांव है, इतना दूर है कि लोग, जो हमारे लोग हैं खास करके, जो ऐसा नहीं है कि जिनके पास पैसे ही सिर्फ उन्हीं को हक है संगीत सीखने का, जो गरीब है उन्हें भी संगीत सीखने का हक है, लेकिन वो वहाँ तक नहीं पहुँच पा रहे हैं। टैलेंट होने के बावजूद भी वो वहाँ तक नहीं पहुँच पा रहे हैं। जिनके पास कमी है उनके लिए है ना, तो वो वहाँ तक पहुँचे उसकी व्यवस्था तो है ही नहीं।
अच्छा, अ, संगीत, साहित्य, अ, संस्कृति, कला, इन सब के संवर्धन के लिए आपको क्या लगता है कि क्या काम करने चाहिए जो जिससे यह संवर्धित भी हो और इसका विकास भी हो?
हम्म। देखिए अभी तो डिजिटल युग है ना, अब आप किसी के भरोसे आपको रहने की ज़रूरत ही नहीं है।
हम्म।
अगर मैं चाहूँ कि मुझे अपने, मैंने जो मेरी जो अभिज्ञता है, जो आ, मैं जानती हूँ, उसे मैं शेयर करना चाहूँ, तो मैं एक चैनल के माध्यम से मैं लोगों को सिखा सकती हूँ, बच्चों को सिखा सकती हूँ।
हम्म।
और मेरा ये ध्येय भी है।
या, या आप अपने टैलेंट को भी सामने रख सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो आ, मेरा ये मैं पहले ही शुरुआत कर चुकी हूँ कि जो आ, मेरा प्रयास रहता है कि जो गरीब बच्चे हैं, जिनके पास पैसे नहीं हैं लेकिन टैलेंट है, उन्हें मैं कैसे आगे ला सकूँ।
जी। हम्म।
क्योंकि जिनके पास पैसे हैं, जिनके माता-पिता सामर्थ्य हैं, वो तो कहीं भी सीख करके कहीं भी आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन हमारे झारखंड में कई ऐसे बच्चे हैं जो बहुत टैलेंटेड हैं, लेकिन उन्हें मंच नहीं मिलता है, वैसे गुरु नहीं मिलते हैं। मैं सभी से अनुरोध करूँगी कि जिन्होंने भी अपना आ, संस्था खोल रखा है, एक पार्ट उनके लिए भी रखिए कि वो भी अपना परिचय बना सके।
हुनर, हुनर, हुनर पर। अच्छा, एक राज की बात जानना चाहेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
आ, इधर आ, डेढ़ दो दशकों में कई सिंगर्स आए, फीमेल सिंगर्स की बात करें स्पेशली, कई सिंगर्स आए, अच्छी आवाज़ थी, अच्छे गाने भी गाए, फिर वो गुमनामी में चले गए।
बिल्कुल बिल्कुल।
आप तब भी सुने जाते थे, आज भी सुने जाते हैं। आपने अपने आप को कैसे मतलब सस्टेन किया इस इंडस्ट्रीज में?
ये मुझे नहीं पता, ये तो मेरे श्रोताओं को पता होगा तो और मेरे भगवान को पता होगा। मैं तो बस एक आम इंसान हूँ और जैसा काम मिलता है मैं ये ठान कर रखती हूँ कि मुझे जैसा काम ईश्वर के आदेशानुसार मिलेगा मैं वो काम करूँगी।
न,
मैं एंकरिंग भी करती हूँ, मैं अभिनय भी करती हूँ, मैं गाने भी गाती हूँ, मैं खाना भी बनाती हूँ, मैं बर्तन भी धोती हूँ।
<laughs> ये
तो
चलिए, आ, एक आखिरी सवाल, राजनीति में आपकी दिलचस्पी है?
जी।
अक्सर मैं किसी कलाकार से यह सवाल जरूर पूछता हूँ।
नहीं, मैं डरती हूँ। मुझे बहुत बार, कई बार ऑफर मिले, लेकिन
आ, आप, आप तो मंच पे चढ़ते हैं तो मंच पे समा बना देते हैं, अब बस
मेरे मेरे श्रोता श्रोताओं को राजनीति से मैं जोड़ना ही नहीं चाहती। मेरे श्रोता हर कोई है और मैं राजनीति में इसलिए आना नहीं चाहती हूँ।
ऐ-, ऐसा है कि वोट देने वाले गाने भी सुनते हैं और गाने सुनने वाले वोट भी देते हैं।
पहली बात तो <laughs> बिल्कुल सुनते, बिल्कुल सुनते और बिल्कुल, और ह, हर पार्टी मेरा गाना सुनता है, तो मैं सबके लिए हूँ।
हम्म।
मैं एक कलाकार हूँ, मुझे एक कलाकार ही रहने दीजिए।
और, और अब, अब तो चुनाव की तारीख भी करीब आ रही है, लोकसभा चुनाव, विधानसभा चुनाव है, किसी ना किसी पार्टी के प्रमोशनल गीत भी आप गाएंगी तो हाँ, वो जी
<laughs> बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल गाती ही हूँ, गाती हूँ और गाऊंगी ही, लेकिन मैं मैं जानती हूँ कि मैं एक कलाकार हूँ।
सीधी तौर पर राजनीति से नहीं जुड़ेंगी।
नहीं, मैं एक कलाकार हूँ, मैं कलाकार बनकर हर एक के दिल में बसना चाहती हूँ, बस।
चलिए, आपके दिल का ये कलाकार जिंदा रहे, हमारा मनोरंजन करते रहे और हमारे कानों को अच्छी आवाज़ आप देते रहिए।
<laughs>
बहुत बहुत शुक्रिया इस शो में आने के लिए, बातचीत करने के लिए।
बहुत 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 शुक्रिया, बहुत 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 धन्यवाद।
तो हमारे साथ थी Monica Mundu, जो पिछले ढाई तीन दशकों से नागपुरी इंडस्ट्री में एक छत्र राज कर रही हैं। इनके गाने तब भी सुने जाते थे, आज भी सुने जाते हैं और जैसा कि इन्होंने भरोसा दिया है कि आने वाले दिनों में कुछ और अच्छे गाने लेकर ये आएंगी, तो उसका भी इंतज़ार रहेगा। लेकिन फिलहाल हमें इस शो से दीजिए इजाज़त। नमस्कार, जोहार।